लता दीदी की वीड़ा से दम का आयोध्या का वैभो मुख्य मंत्रे योगी और केंदी परेटन मंत्री ने चौक का लोकारपन किया लता मंगेशकर चौक पर रिस्थापी चबूते पर तक्रिबन तामबे वा स्टेनलेस स्टील की बनी 40 पीट लंबी वा 14 टन वीड़ा को स्थापित किया गया है चौक के बीचों बीच चारों और 92 कमल की आकरिती के पत्थर पूल लगाए गये हैं जो दिवंगत लता जी की उम्र को दर्शाते हैं वहीं वीड़ा में मास अरस्वती जी के चित्र को उकेरा गया है इसका निर्मार प्रसिद्ध मुर्तिकार वा पदमिस्री से सम्मानित राम भी सुतार ने किया प्रसिद्ध साहितिकार वा लता मंगेश पर पर लता सुर गाथा के नाम से किताब लिखने वाले यतिन्द मिस्स द्वारा उनके सम्मान में हिंदी वा मराथी में लिखे गए शिलापट भी लगाए गए लगबग आठ करोर की लागत से राम नगरी के नया घाट पर इस्थापित लता मंगेशकर चौक वा इसके चबूतरे पर भीड़ा से अयोध्या दमक रहा है इस दोरान महा पहुँचे लताजी के बतीजे आधिनात है दैनात मंगेशकर वा उनकी पतनी कृष्णा मंगेशकर को भी यहां स्तापित भवी दिड़ा दिखाई गई उन्होंने इनके साथ फोटो भी खिचवाया इस चौक पर लताजी द्वारा प्रभुस्ती राम की इस्तुती में गाए गए भजन भी दिन रात गूजेंगे वीडा के चारो और तीन चक्कर लगाकर मुख्य मंत्री ने उसे निहारा और केंदी परेटन मंत्री को इस वीडा की खासियत भी बताई मुख्य मंत्री ने वीडा के निर्माता पदमिस्री विजेता राम भी सुतार को इस मिती चिन्न देकर सम्मानित किया झाल, झाल, झाल.